यशो मती मैया के नंद लाला यशो मतीजनेग के नंद लालान यनवासु मिस्रि कंटे में जहावा यह वाल्यों हो you नुएतन लाला यनवासु में अभुजा रिम र classic दो son यह वितन ल mentor आपके सामने मैं प्रवचन कैसे दे सकती हूं प्रभु जुन्ता की कोई बात ना है मैं आपको तनिल्ग भी तंग ना करूंगो चुपचाप आपसे गंगाजल की महत्वग की कथा सुनंगो गंगाजल की कथा वा का ना चतूराई दिखाई दी आप सब खड़े क्यों हो बैठो तीर्थी आत्रा में मुझे श्री गंगाजी में स्नान करने का सोभाग्य मिला इसलिए मैं आज तुम सक को श्री गंगाजी की महिमा सुनाऊंगी एक दिन भगवान श्री नारायन के वाहन श्री गंगाजी के उपर उड़ रहे थे तब ही छटपटाते हुए उस सर्प की पूँच गंगाजी के जल को छूगई और तब उसे उस सर्प योनी से मुक्ती मिल गई और वो मानव योनी को प्राप्थ हुआ देखते ही देखते वो चार गुजाओं वाले मानव में बदलगो जैसे बैकुंट के निवासी श्री गरुड देव तो उसे अपना भोजन बनाने वाले थे पर अब वो उसे सीधे बैकुंट ले गए तो क्या श्री गंगाजी के जिल में इत्तो चमतकार होतो है कि एक साधारन से सर्प को वेकुण्यवासी बना दियो? हाँ संकरी जही तो महिमा है प्रभू श्री शिव शंकर की जटाओं से बहने वाली राजा भागी रद्वारा प्रित्वी पर लाई गई श्री गंगा नदी के जो भी इस पवित्र गंगा नदी में तीन डुपक्या लगातो है उसका भूत, वर्तमान, भविष्य तीनों काल पवित्र बन जाते हैं जब प्रभू श्री राम बनवास के लिया योध्या छोड़ कर जा रहे थे तब सीता मईया ने भी गंगा जी को प्रणाम करके सब के साथ सुरचित लोटने का आशिरवात मांगा था आप सब स्वेम ही सोचो जिनकी आरातना स्वेम सीता मईया ने की हो वो गंगा मईया कितनी पवित्र होगी अब तु मेरे मन में भी गंगा मईया की दर्शन की इच्छा जाग रही है मौसी कितना अच्छा होतो ना यदि जे सव भाग हम वरिंदावन वासियों को भी मिल जातो हमारे तो भाग्या ही खुल जाते काना तुम गंगा जी को सच मेया बुलाने वाले हो पूर्णा मौसी आपका प्रबच्चन सुनने के बाद तो मेरा भी मन कर रहो है यदि मुझे भी गंगा मईया के दर्शन हो पाते वो भी तिपावली के दिन तो बात ही कच्छू और होती हे नारायन हमारी जे इच्छा आज नहीं तो कल पूरी अवस्से करना यदि आप सब लोग इतना ही उत्साहित है गंगा जी के दर्शन के लिए तो मैं तीर थी आत्रा की तैयारी करवातो है हम सब सीख रही जाएंगे गंगा मया की गंगा मया की बाबा मया तो कली गंगा जी मैं स्नाल करना चाती है तिवाली क्या उसर पे? काना? खल की कल तो असंभाव है जे ना हो पाएगो अप्ती मैया की इच्छा पूरी करना हाल लड़ा का करते भी होतो है ना मैं कली इने गंगाची के पास ले जाँगो जिस भी गंगाच नान करना हो तल सुबह मेरी और मैया की साथ चल बढ़ना चलो ना मैया विलो मोरो है फिर मुझे गाचा रण कले भी तो जानो है काना जिसे तो गंगाजी समझ रहे वो जमुना जी है मुझे पतो है मैया जमुना जी उधर है और गंगाजी वहाँ परवत के पीछे है खाना? महाँ कोई नदी ना है आप आओ तो स्थरी में लेकर चल रहा हूँ सिधर चलो मैया बाबा गंगाजी प्रदिक्षा परी आए अनाब मैं दर्वाजा बंद कर देतो जे क्या कर रहा हूँ दिपावली का उतसब है आप द्वार क्यों बंद कर रहे हो जी? अब जो बंद सी को बताया वो आपको भी बताना पड़ेगो क्या? दिपावली के दिन को द्वार बंद करतो है लक्षमी जी कैसे प्रवेस करेंगी? और उनके स्वागत के लिए जो इतना सब करो है मैंने उसका क्या आर्थ रह जाएगा? सम्रिद्धी की देवी का आसिरवाद चाहिए की ना? समझ गोई है सुधा चले? आपके प्रिय आम के पत्ते और गेंदे के फूलों का तोरण लगाकर आपके पच्चिन बनाकर आपके लिए गर द्वार खुले रखकर अब आप बताईए देवी क्या पूजा के समय आप वहाँ पधार कर? उन्हें आशिरवाद देंगी? मैं वहाँ अवश्य जाओंगी प्रभू किन्तु आशिरवाद देने लेने मैया याशुदा का आशिरवाद लेने कान्हा कान्हा रूप हमारे प्रतिक्षा दो कर अरे नाना मैया को प्रतिक्षा ना करना चे ये आप दोनों सिगरा आओ कान्हा कानाम, जिस ओर जा रहे हैं, वहाँ कोई नदी ना है, तेवल परवत है हे गंगा देवी, आप मुझसे मिलने की इच्छोख आए, और मुझे भी ये वर्ट्या का पाप्त होने के लिए आपके पावेत्रे जनकी आ सकता थी, इससे अच्रेत मेरे मैया बाबा और सभी विन्दावन वासे भी आपके दर्शन पानी के लिए अतुर है जो गंगा मेरी जटाओं से बहती है, आज वही गंगा परिंदावन में पहेगी जो गंगा मेरी जटाओं से बहती है, आज वही गंगा परिंदावन में पहेगी झाल जुप झाल पिलेँ झाल झाल प्रणाम प्रभु आपने मुझे यह आमंद्रित किया अपने परम पवित्र रूप के दर्शन दिये आपको बहुत-बहुत धन्यवाद प्रभु देवी गंगा के इस रूप को मेरे सखा श्रीक रिष्ण ने अपनी कलपना अपने मन से उत्पन किया है इसलिए आज से इसे मान्सी गंगा के रूप में जाना जाएगा इसे मान्सी गंगा के रूप में जाना जाएगा विंदावन में आपका स्वागत है मानसी गंगा नहीं देवे मुझे प्रनाम मत किजिये आपको दो मुझे अर्शेडवात देना है नहीं तो महिया के सामने मेरा पेट खुल जाएगा जी कैसे संभव है श्री नारायन चाहे तो सब कुछ संभव है प्रभो के इच्छा के अनुसार मैं गंगा आज से मानसी गंगा के रुप में यही बहूंगी ताकि सारे प्रिंदावन धाम के वासियों को मेरे जल में सनान करने का फल मिल सके स्री नारायन का असरवाद मिलो है हम स्वेहम गंगा मैया का असरवाद मिलो है चलो सब गंगा मैया का असरवाद ले लेते हैं अपने पाप दो लेते हैं पवित्र हो जाते हैं लेते हैं बस बहुत हो चुक है हर बार मैं पराजित नहीं होगा और हर बार उसे विजय नहीं होने दूगा मैं दीपावली के सुबावसर पे प्रभु शिरी राम के दर्शन हो गए मुझे मैं धन्य हो गई प्रभु कल मैंने तुम्में महादेव सिवसंकर को देखा और आज प्रभु स्री राम को देख रहूँ मैंने अपने भक्तों को उसी सरूप में दिखाई देता हूँ मैं वो मुझे देखना जाते हैं और अपने सत्रों को तिखाई देटा हूँ मैं दूर्ष सपना के रूप में उस विश्णु अफ़तार को अपने मारक से हटाने के लिए कुछ भी कर सकता हूँ मैं कुछ भी असके दिये जाहि मुझे अपने गौर शत्रों से मित्रता भी क्यों ना करनी पड़े दिन्तों उस विश्णु अफ़तार का वद्ध करने के लिए कुछ भी करूंगा मैं हमारा दूल जीवनी सपल हो गो मैं सच्ची में संफालिये प्रभू इससे पहले कि मैया का संदेह बढ़ जाए मैया बहुत थंड़ लग रही है बहुत थंड़ लग रही है ओ छड़ में ठीक हो जाएगो लल्ला में यह गंगा जी का जल जित्ता फुत है उत्ता थंड़ा ही है कित्ता भूला भाला है मेरा काना और सब कह रही है कि जे स्री नरायन का स्वरूप है जे कोपिया भी न कच्छो भी बोल देती है और मैं भी व्यर्थ में इनकी बातों में आके कच्छो भी सोचने लगते हूँ बैस बैस मैया भोगो अब सीधर जलो घर कोई प्रतिक्षा कर रहा है पूरा गाउन तो यहाँ है लला फिर घर पे हमारी प्रतिक्षा कौन करेगो बोलना कौन प्रतिक्षा कर रहो है वो ही जिनके लिए आप वार खुला छुड़के आयो मैया लक्षमी चलो अब घर चलते हैं लक्षमी पूजन की तयारी भी करनी है ब्रंदावन की हमारी पहली दीपावली है सम्रद्धी की देवी का स्वागत इस प्रकार करेंगे के वो सदा के लिए यहीं बस जाए यहीं हमारे साथ हमें छोड़कर कभी न जाए किसी के मुख पर कोई प्रसनता नहीं होगी कोई तयार नहीं मनाया जाए गवरंदावन में महाराज आपके आदेश के अनुसर मैंने संदेश पहुचा दिया है पर वो आपका शत्रू है महाराज वो यहां क्यों आएगा वो आएगा प्राप्ति अवश्या आएगा बले मुझ से मित्रता करने नहीं मेरे दुख में सम्मेले तो होने नहीं परन्तु मेरी पराजे का उपहा सोड़ाने आएगा वो इस सबस्टर को अपने हातों से जाने नहीं देगा वो वकात सोर मैंने कहा था ना प्राप्ति वो अवश्या आएगा मेरी पराजे का उपहा सोड़ाने आएगा आ गया वो महराज यह क्या कर रहे हैं आप चत्रू है वो प्राप्ति नहल में भेट करने नहीं आएगा मुझे ही जाना होगा किसी ऐसे स्थान पर जाओं उसे ये विश्वास हो जाए कि मैं अकेला हूं तभी तो मुझे गेरने का प्रयास करेगा वो चमतकारी तो है जे दिपावली के दिन गंगा मया की दर्सन हो गए इससे सुबर क्या हो सकतो है जे पक्चन मैंने तो बस जे ही पक्चन बनाये थे तो जे लक्षमी जी के पक्चन भीतर तक क्यासे आ गए किसने का रूजे इस खार तो जे है ना कि लक्षमी जी सच्ची में हमारे घर पधा रही है कि अच्छा होता जी यदि हम यही होते उनका स्वागत करते उनकी पूजा करते प्रसाज चड़ाते और उनकी सेवा का सवभागी मिल जातो होता भी भी मिल सकतो है मैया लक्षमी देमी स्काम नहीं तो है